हेलो दोस्तों टर्गेट टुटल के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है दोस्तों आज हम कवर करेंगे रेलवेटु का जो स्टेज टू एक्जाम से उसकी बारे में आज पूरा डिसकेशन्स करेंगे हम क्या पेटन्स रहने वाला हैं किस तरीके सिलेवस रहेगा और जो 64,391 वेकेंसी है इसके लिए आप किस तरीके से अपने प्रिप्रेशन्स आगे जारी रख सेते हैं समय बत कम है और जंग छिड़ चुकी है जी हां नोटिफिकेशन्स आ चुका है एक्जाम का तो जो एलपी का सेकेंड स्टेज का पेपर होने जाएगा उसकी जो अभी जो फर्स फेस हुआ था उसका रिजल्ट का है आरारवी बोर्ड ने बोला है कि फाइफ नॉंबर 2018 को या इससे पहले आपका रिजल्ट शो हो जाया है आप क्वालिफाई करते हैं तो आप पहुचेंगे सेकेंड स्टेज पर जहां पर समय बहुत कम है और सिलेबस बहुत ज इसने वरा हैं उनके लिए क्या सिलेबस रहेगा और उनको क्या ध्यान रखना है अपनी एक्जाम से क्या सिलेबस में पढ़ना है तो यह सब आज हम डिसकस करेंगे आप मेरे इस चैनल को सबसाइब करिए शेर करिए और बाकी जो फ्रेंड्स हैं उन्हें भी बताईए और जो अब बात करते हैं सेकेंड इस्टेज की तो जो सेकेंड इस्टेज की डेट अनौंस करी है वो बोला है कि 19th November 2018 जो अगले महिने की 19th है केवल आपके पास 19 दिन दिये हैं 19 दिन की प्रिप्रेशन में आपको प्रिपेर करना है आपके टेस्ट टू के लिए स्टेज टू क जयों के लिए समय कम है केवल सेलिबर्स पर फोकस करिये और उसे कवर करते चलिए इЙए आपके लिए रहेगा सीलेक्शन की लिए बात करते हैं सेलेक्शन्स प्रोसेस्स की तो जो एल्पी जो हैं असिस्टेंट लोगो पाईलेट असिस्टेट में लोको पाइलेट में आपने फर्स स्टेज अगर आप क्लियर कर लेते हैं अभी फर्स स्टेज के एक्जाम्स हुए थे अगस्त से सिप्तमदाबर के बीच में अब रिजल्ट गोशीत होने वाला है पाच नौंबर को उसके बाद जो भी स्टुडेंट्स हैं जो मेरिट और नौनर्मिलाइज़ेशन के स्टूफ क्वालिफाई करेंगे वो सेकेंड स्टेज का जो पेपर रहेगा एल्पी का उसमें वो इलीजिवल होंगे बात करते हैं क्वालिफाईंग मार्स की तो मेरा यह मानना है कि अगर आपके 35% मार्स आते हैं फर्स स्टेज में तो मेरा यह मानना है कि आपको क्वालिफाई कर जाएंगे अगर इस फर्स इस्टेज में आपने जो छोटी-छोटी गलतिया करी उसका ध्यान रखिएगा सेकेंड इस्टेज में यहाँ पर आपको बिल्कुल जो क्योशन्स आपको अच्छे से आता है वही करिए यह जो तुक्का लगाने की जो आपकी आदत है उसे मत करिए क्यों? क्योंकि आप जब तुक्का लगाते हैं तो आप आपकी सफलता को कम कर देते हैं आप आपकी सफलता को कम कर देते हैं आप यूँ समझे कि अगर मैं 35% मैंने कर लिए एटेंट गुड एटेंट है यह 35 ठीक है? दोस्तों तो यह जो बात करते हैं for the post of LP के बारे में तो जो first stage हो चुका है second stage CBT test रहेगा LP वालो के लिए उसके बाद computer based aptitude test रहेगा ये एक psycho test होगा इसमें visual certifications के आरावर शकता रहेगी उसके बाद documentations verification रहेगा ठीके दोस्तों ये रहेगा LP वालो के लिए बात करते हैं technicians वालो के लिए तो जो technicians post के लिए जो first stage उनका भी हो गया है और जो second stage है उनका second stage same part A रहेगा part B इनके लिए नहीं रहेगा बात करते हैं part A की, part B की तो ये मैं आपको आगे वीडियो में बताऊँगा कि part A में कौन सो सी लिवस रहेंगे, क्या content हो रहेगा part B में क्या क्या रहेगा ये सारी चीज़े हम आगे डिसकस करते हैं मेरा ये वीडियो आप पूरा दिखें, आपको एक सही और smart study मैं बताऊँगा कि किस तरीए से आप इस challenge को complete कर सकते हैं 19 days में और 19 days कम नहीं होते हैं कहीं न गहीं आपको एक दिन में 24 गंटे मिल रहे हैं तो कहीं न गहीं 19 into 24 करी लीजिए आप आपको 24 hours 480 hours मिल रहे हैं आपको लगभग 480 hours मिल रहे हैं कम नहीं होता है दोस्तों उसके बात बात करते हैं second stage की तो जो second stage का paper रहेगा इसका जो time durations रहेगा वो रहेगा 2 hours का और 30 minutes 2 hours 30 minutes का ये total time periods रहेगा आपका इसमें जो part A है और part B दोनों रहेंगे बात करते हैं part A की second stage के part A की तो जो part A है वो 90 minutes का रहेगा इन 90 minutes में आपको 100 questions करना होंगे जो आपका अभी stage first दिया था उसमें जो patterns रहा था same patterns आपका part A में रहेगा ठीके और इसमें जो number of questions है वो बढ़ गए हैं आपके number of questions 100 हो गए हैं और time durations 90 minutes हो गए है यहाँ पर बात करते हैं this mark scored in part A alone shall be used for share listed ये जो part A रहेगा इसी की merit based उपर आप shortlisted होए रहेंगे और जो recruitment process रहेगी वो आगे further रहेगी subject to the conditions that the candidate is secured qualifying marks in part B जो part B रहेगा वो आपका qualifying marks करहेगा उसमें आपको की रहेगा qualify करना रहेगा बात करते हैं syllabus की तो जो part A का syllabus रहेगा second stage के लिए वो कुछ इस तरीगे से रहेगा बात करते हैं सबसे पहले mathematics की गनित की तो जो गनित के syllabus में cover करेंगे आप सबसे पहले number system को cover करिए अभी जो group D और ALP के exams होएते हैं उसमें number system से 1 अंक निकालना और जो number systems में ही आपकी जो घातांक वगेरा हैं उससे related questions पूछे गए हैं board mass बिल्कुल complete कर लीजिया board mass में कोई practice कर लीजिया decimals पूछा जाएगा fractions पूछा जाएगा LCM, SCF main topic के ही हैं सारे जो आगी दिये गए हैं LCM, SCF ratio proportions ratio proportions आगर आपका complete है तो कहीं न कहीं आप 8 से 10 ये जो time and work हैं ये ratio से complete कर सकते हैं time and distance है ये ratio से complete कर सकते हैं इसी तरीके से profit loss complete कर सकते हैं ratio से बहुत सारी चीजे इस ratio पर dependent है ratio पर तो ratio और percentage ये दो topic आप अच्छे से cover करिए इनके basics को समझे हमारे वीडियोस में हम cover करेंगे कैसे आप ratios वगेरा से ये सारे chapters cover कर सकते हैं एक साथ ये मैं आपको बहुत ज़ल्दी वीडियोस complete करने वाला हूँ आगे जो देखते हैं तो mensurations आएगा time and work आएगा time and distance आएगा simple and compound interest ये ये आपके लिए topic रहेगा best simple and compound interest अगर इसमें आप की अच्छी पकड़ हैं तो कहीं न कहीं आप उन व्यक्तियों से आगे निकल जाएंगे जो इस chapters को छोड़ते हैं ये ये chapter complete करिए आप profit and loss एक questions हमेशा पूछा जाएगा और algebra geometry geometry को देखिए क्योंकि जो LP की questions है वो geometry best जो आपका paper 2 होगा part B वो कहीं न कहीं geometry से related भहुत ज़्यादा पूछा गया है जो engineering drawing है वो काफी पूछा जाएगा part B में ये part A के बारे में डिसकस कर रहे हैं इसमें trigonometry पूछा जाएगा elementary जो statistics होता है वो पूछा जाएगा square roots याद कर दीजिए हैं square roots किस तरीके से निकाला जाता है age calculations और calendar clock ये आपका reasoning में भी cover होता है और आपका maths में भी cover होता है calendar and clock pipes and systems अच्छा chapter है ये भी ये भी आप ratio से कर सकते हैं ठीके दोस्तों तो ये है mathematics का syllabus बात करते हैं general intelligence and reasoning की बहुत ही अच्छा subject है ये एक scoring subject है इसमें अगर आप केवल syllabus अगर complete करके चलते हैं तो कहीं न कहीं आप केवल concept को clear करिए इस reasoning में केवल आप concept clear करिए अगर आपके उस chapter के concept complete है तो मैं बोलना चाहता हूँ कि अगर reasoning से अगर these questions भी आते हैं तो कहीं न कहीं आप 28 math attempt कर सकते हो बस इसमें practice की ज़रूरत है और जो quick approach रहती है उसे ध्यान रखिएगा मैं आपके सामने reasoning के बहुत सारे वीडियोस मैंने पहले भी upload किये हुएं जो इस बार की जो group D और ELP के questions हुए थे आये हैं first stage में वो काफी हद तक coding based थे coding decoding पुछा गया था directions पुछा गया था इस तरीगे ही जो questions थे coding decoding से 5 से 6 questions पुछे गया है तो coding decoding cover करिए हैं analogies cover करिए alphabet number series number series एक दो number series आती ही आती है तो ये cover करिए हैं इसकी approach देगे किस type का pattern हो क्या करना चाहिए मैं reasoning की गिल्कुल continue series आपके सामने ले करा हुआ कहीं नगहीं आप उनसे सीख पाऊगे ये मेरा मानना है mathematical operations जो plus signs को minus में change कर देते हैं minus को into में change कर देते हैं into को divided में change कर देते हैं और फिर एक series दी जाती है वो हता है mathematical operations तो उसे cover करिए relationships जिसे बोला जाता है blood relations बहुत ही अच्छा subject है बहुत ही अच्छा chapter रही है blood relations इसे cover करिए इस पर practice करिए per day आप एक नए एक target fix करिए आज से per day एक target fix करिए कि मुझे आज reasoning को दो घंटे देना है maths को दो घंटे देना है और जो current affairs है current affairs आप हमारे यहां से कर सकते हैं हमारी जो regular videos आ रहे हैं current affairs के वो सारे cover करते हैं सारे जो daily news update होती है वो सारी daily news cover होती है तो जहां वहां भटकने से better है आप केवल एक reference cover लीजिए और एक reference को ही cover करिए ठीके दोस्तों और इस तरीके से आप daily mock test जरू लगाए ALP का जो mock test है अब आपको spit बड़ा देना पड़े हैं कहीं अगई आपको 2-4 mock test per day लगाना है अगर आप दो mock test एक सुबह एक शाम को लगाते हैं और उनका solutions आप देखिए कहीं अगर आप 100 questions का एक paper लगा रहे हैं तो वहाँ पर आपको जो options मिलते हैं हर questions में 4 options मिलते हैं उनको cover करिए तो आपकी एक paper में 400 questions cover होते हैं कम नहीं होंगे 400 questions अगर आप science वगेरा से 30 questions भी करते हैं तो जो है 30 मतलब 100 questions के something आप cover कर जाएंगे बात करते हैं syllogism की syllogism का मैंने एक videos डाल रखा है बहुत अच्छा है आप उसको देखिए उससे related questions आएंगे ही आएंगे jumbling आईगी when diagram when diagram उसे पुछा जाएगा questions एक data interpretations पुछा जाएगा DI दी जाएगी simple DI दी जाएगी उसमें पुछा जाएगा आपसे कितना percentage किसका difference और कितना average होगे रहा हैं इस तरीके से conclusion and decision making ये इस बार का target रहा है railway का 2-3 questions decision making से दिया गया है मैं decision making पर अपने videos लेगा रहूंगा उसमें आप कियवल आप concept पर clear focus करना आपको जहो भी questions आएगे वो आपको तुरंद quickly solutions कर सकते हैं 5 से 10 seconds में similarities दी जाएगी differences दी जाएगे analytical reasoning आएगी और classifications आएगा directions आएगा statement arguments ये भी आपका analytical legal में आएगा और assumptions आएगे तो ये सारा cover आएगा reasoning में इसे cover करिए इस syllabus को लिख लीजिए आप एक एक चिप्टर भी अगर आप करते हैं तो कहीं नगें आप पूरे syllabus को complete कर जाओगे 19 days ये मेरा मानना है और कर सकते हैं अगर अपन ने ठाल लिए आए तो ये इसमें selections अपना अपते हैं बढ़ते हैं next ये मैं basic science basic science इसमें आप सबसे पहले periodic table cover कर लीजिए क्योंकि अगर आप अभी देख रहे हैं जो papers अभी हो रहे हैं उसमें periodic table से दो दूशांस पूछे जा रहे हैं ठीकें तो वो cover करिए आप इसके साथ ही ये engineering drawings है इसमें ये projections, views, drawings, instruments, lines, geometry figures ये सारे complete करिए symbolic representations, scales वगेरा क्या graph मतलब किस paper की क्या size रहती है ये सारी चीजे cover करिए कुन सा paper होता है ये units cover करिए mask unit cover करिए जितनी भी units है fundamentals जो derived units है उनको cover करिए measurement cover करिए किसको किस से नापा जाता है ये cover करिए measurement किस में नापते हैं, meter में, length को time को seconds में होगेरा इस तरीके से cover करिए mass, weight and density इनके formulas यहाँ निकालिए और formulas based आपको numerical पूछे जाएंगे numerical पूछे जाएंगे उसे cover करिए कि किस से किस तरीके से इसके formulas से questions पूछा जाजेगा और सो कैसे convert कर सकते हैं ये सारा चीज़े cover करिए work, power and energy इनके बारे में describe करिए और इनने देखिए इनकी क्या कई होती है, क्या से इनके मात्रक को वनवर्ट किया जा सकता है ये सारी चीज़े आप इसमें पढ़िए speed and velocity ये सदीश राशी, अदीश राशी क्या है speed क्या है, velocity क्या है इससे cover करिए इससे related जो भी जो Newton's low अगे रहा है वो सारी चीज़े cover करिए heat and temperature cover करिए basic electricity जो है ये railway का पूछा जाता है railway में इससे equations electricity से तो ये ध्यान रखिएगा अगर आप electricians से बर रहे हैं तो कहीं नहीं आपको जो diploma किया है electricians से उनके लिए जो diploma में जितने भी semester हुआ है उसमें जितने भी subjects आए हुआ वो सारे वो लेवल थोड़ा सा अभी अपने हिसाब से रखेगी यार में क्या cover कर सकता हूँ इन 19 days में ज्यादा material के पीछे मत भागिए material बहुत मिल जाएगा पर time निकल जाएगा ठीके दोस्तो इस तरीके से IT literacy और education environment आप cover करेंगे basic science and engineering अब बात करते हैं general awareness की general awareness के लिए मैं एक target आपको बताना चाता हूँ कि सबसे पहले आप countries capital और वहां के जो मैंने राष्टपती है तो राष्टपती और प्रधान मंत्री है तो प्रधान मंत्री state chancellor है तो state chancellor वो target fix करिए कि मैं अपने neighbors country की सबसे पहले याद कर लो उसके बाद दीरे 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 में अपना IQ बढ़ाता हुआ जाओ इससे इसा नहीं है कि आप एक ही दिन में करिए इसको revision भी करिए per day revision से आपको ये चीज़े complete हो जाएगी कहीं नहीं आप ये चीज़े एक बार cover कर लेंगे पर ये नहीं है कि आज केवल एक दिन पढ़ा अगले दिन कुछ और उठा लिया नहीं इसका revision सबसे पहले उसके बाद next चीज़ उसके बाद आगे ठीके current affairs डेली current affairs पर लिए six months की जूतने भी current affairs बने अभी तक important important current affairs इसकी बहुत सारी फीडियेक्स आपको available हो जाएगी हमारे links से जूट जाएगा वहाँ पर मैं आपको available करवाँ हुआ ठीके ये करेंगे science and technology से जितनी भी news बनी है इस बार की वो cover करेंगे sports से जितने भी Asian Games हुए है वो cover करेंगे जितने youth Olympics हुए है वो cover करेंगे culture से लिलेटेड जितने भी नरत हैं जितने भी नाटक हैं जितनी भी पुस्त के वगेरा ये सारी चीज़े हैं ये cover करेंगे ये cover करेंगे personalities अभी जो हाली में जितने भी news में personalities क्या इनमें बताया गया है personalities के बारे में उनको cover करिए जितनी भी personalities कौन किसके CEO बनें कौन किसका अध्यक्ष बनाएं ये सारी चीज़े cover करिए economics से related आप दो तिन questions पूछे जाते हैं तो better है आप ये सारी चीज़े पेले cover करें उसके बाद economics में पे जाएं और politics पे जाएं politics आप अभी अगर आपका better है तो आप यहां पर आप केवल उनका revision कर लिए जो आपने पढ़ रखा है इसके पीछे start करने का ज्यादा मोटी मत रखिए 19 डेज हैं कहीं न गहीं आप maths, reasoning और current affairs वगेरा और जो चीज़ें आपको पता है कि मुझे अच्छे साती है उनको cover करने की पहले कोशिश करिए उसके बाद जो extra time मिलता है उसमें यह सारी चीज़े cover करीए और daily mock test हमेशा लगाईएगा आज इससे मनन कीजिए कि आप mock test लगाएंगे तो कहीं न गहीं अच्छे मुख test से आप number पता चल जाएगा कि मेरे exam में कितने number आ सकते हैं या आप खुद analysis कर सकते हैं बात करते हैं second stage के part 2 की तो part 2 में जो आपका paper होगा वो ALP वालोगा होगा इसमें technicians part 2 technicians के लिए नहीं होगा technicians के लिए only part A होगा जो part A का syllabus मेंने content बताया है के लिए उसको cover कर लिए technicians वाले और जो part B है वो हैं ALP वाले जिनोंने trade से बनाए उनकी relevant trade से आपको पूछा जाएगा ये पिचोतर number of questions रहेंगे इसमें जो marks आपको रहेंगे वो पिचोतर number से marks रहेंगे और durations रहेंगा only on 60 minutes 60 minutes में आपको पिचोतर questions करने हैं पर questions का एक number आपको मिरेंगे और आप इसमें जो relevant trade है आपकी वो इस link पर जाकर ये अपनी Google पर search करके ये वहाँ पर ये link डालिए यहाँ पर आपको आपकी trade से relevant subject या relevant चितना भी syllabus है वो आप यहाँ से download करिए और उसे cover करते हुए चलिए ये आपको link provide करवा रहा हूं है ये जो second stage paper होगा ये 35% marks का 35% qualifying marks आपको लाना है इसमें ये qualifying natures का होगा ये जो इसमें जो syllabus cover किया जाएगा वो director general of employment training ये DCET के द्वारा जो syllabus दिया जाता है वो cover किया जाएगा तो उसे आप cover करिए ठीक है ये part stage second के लिए रहेगा maybe आपको various electrician states वगरा सभी subject के बारे में पूरा syllabus content वगरा बताऊँगा क्या starting में पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है ठीक है मेरे इस वीडियो को आप लिखते रहिए next stage आता है ALP का CBT test ये होता है computer based aptitude test ये भी ALP वालों के लिए ही रहेगा only for candidates who have opted for ALP चिनोंने ALP के लिए form बना है वही इस test का chain shortlisted candidate should produce the vision certificate जितने भी shortlisted होंगे stage 1 और stage 2 के बाद तो वो अपने साथ vision certificates अपने साथ ले कर जाए prescribed format जो भी उन्होंने format दिया हुआ है notifications में उस format में आपको vision certificate ले कर जाना होगा ALP वालों को और ये जो होगा वो NX4 4 में आपको दिया गया है जो notifications आये था ALP का उसका NX4 4 जो है उसे read करिए उस format में आपको vision certificate अपना बनवाना है और उस original certificate को जो computer based 80 test होगा, aptitude test होगा उसमें आपको ले जाना है which will be not be permitted to appear in the computer based 80 अगर आप नहीं ले जाते हो तो आप नहीं बेट सकते appear नहीं कर सकते computer based aptitude test होगा, बात करते हैं इस stage के बाद ये एक psychotest होगा CB80 वाला जो ये test है, aptitude test ये psychotest होगा इसमें various merit में आपको chain रना पड़ा है ठीक है, बात करते हैं ALP merit list की, जो merit list बनेगी, उसमें आपको candidates qualifying aptitude होगे, जो CBT test होगा, इसमे qualify कर जाएंगे, ये qualifying marks का रहेगा, इसमें आपको केवल qualify करना है, तो उतना ही करें, qualify कर पाएं और उसके बाद आपको अगर अच्छे से कर सकते हैं, तो आगे बढ़े हों कि उसको करें, तो ये qualifying nature का है, और with 70% vouchers for the marks obtained in the part A, जो आपने part A में numbers 70% है, वो आपको part A में इसके लिए रहेगा, और जो second stage में आपने दिया है, CBT, उसके लिए 30% का weightage रहेगा, 70% part A का, और 30% CBT का, ये दोनों conclude करके आपकी merit बनेगी और ये आपका C levels complete यहां होता है, अब जो मैं बोलना चाहता हूँ कि आप इसके लिए एक अच्छी रणनिती बनाए, daily basis पर आप test series लगाए, हमारी जो test series यह वो start होने वाली है, एक November 2018 से हम test series start करने वाले है, thank you देशो, मेरा ये channel आप subscribe करें और अपने दोस्तों को share करें, ताकि उन्हें भी ये सारी जानकारी मिल पाए, और ये जो शिलेवा से वो अच्छे से cover कर पाए, thank you, thank you very much